Hey guys welcome back to my YouTube channel. मैं आपको प्यारे से अर्चना। गाइस आज का जो वीडियो बहुत ज़्यादा दिल दहला देने वाला है और इस वीडियो को मतलब बनाने से पहले मैंने हज़ार बार सोचा कि बनाऊँ कि ना बनाऊँ, क्योंकि जब मैंने ये वीडियो देखा तो मतलब मेरे को इतना ज़्यादा रोना आ गया इस वीडियो को देख के कि यार ऐसा क्यों हुआ इन लोगों के साथ। गाइस एक ऐसा परिवार जो सोच के गया था कि हाँ हम घूमेंगे फिरेंगे, फुल एंजॉय करेंगे, लेकिन उन्हें क्या पता था कि वो अपनी मौत की तरफ बढ़ रहे हैं और उनको इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि हम जा रहे हैं लेकिन हमारे साथ होने क्या वाला है, उनको बिल्कुल भी इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं था। और वो लोग कहाँ गए थे, बिजनौर में गए थे घूमने के लिए। वो घर के नौ सदस्य थे और घूमने के लिए वो गए थे। तो पहाड़ी इलाके होते हैं ना, तो वहाँ पे वो घूम रहे थे और वहाँ पे अपनी मतलब सेल्फी ले रहे थे, मतलब पिकनिक के तौर पे वो लोग गए थे और सेल्फी वगैरह वो ले रहे थे। कहाँ पे खड़े होके, एक पत्थर पे खड़े होके वो सेल्फी ले रहे थे और वो सारे लोग जो हैं इकट्ठे खड़े हुए थे आपस में, जैसे होते हैं ना ग्रुप ग्रुप में खड़े होकर जो सेल्फी लेते हैं, तो सेल्फी ले रहे होते हैं। तो अचानक से क्या होता है गाइस, पानी का जो नदी होती है ना, अचानक से पानी की नदी उनके मतलब उस पत्थर की तरफ से बहने लगती है और वो नदी का बहाव इतना ज़्यादा तेज था कि मैं क्या बताऊँ। कुछ देर के लिए तो मेरे ख्याल से उन लोगों को समझ भी नहीं आया होगा कि हमारे साथ अचानक से हुआ क्या, क्योंकि वो एक इंजॉय के तौर पर गए थे। उन्होंने कभी नहीं सोचा होगा कि बाहर निकल निकलेंगे हम और हमारे साथ ऐसा कुछ हो जाएगा। और बस अचानक से वो नदी मतलब बहने लगी, उनके पानी उनकी कमर कमर से भी ऊपर तक पहुंच गया था। और वो लोग जो है आपस में इस तरह चिपके हुए थे क्योंकि बहाव इतना तेज था, अगर अकेला इंसान वहां पे खड़ा होता ना, वो तुरंत के तुरंत पानी में बह जाता है। लेकिन वो कम घर के नौ सदस्य थे तो आपस में उन्होंने एक दूसरे को कस के इस तरह पकड़ा हुआ था। तो ये जो सिलसिला है ये भी काफ़ी देर तक नहीं चला था, क्योंकि पाँच मिनट के अंदर तो ये सारा का सारा जो भी है परिवार जो है पानी में बह गया था। और वहाँ पे इसके अलावा मैं आप लोगों को ये बताना चाहूँगी, वहाँ नदी के साइड में कुछ लोग खड़े हुए थे, जिनमें औरतें भी थी, कुछ बच्चे भी थे और जेंट्स वगैरह भी थे। तो वो वहाँ पे बहुत ज़्यादा कोशिश नहीं कर रहे थे उन लोगों को बचाने के लिए, क्योंकि एक तो उनके पास कोई रस्सी वगैरह भी नहीं थी। वो क्या कर रहे थे, जैसे पेड़ों की जो लताएं वगैरह वगैरह जो होती हैं, जो लंबी सी वो डंडिया टाइप की होती हैं, वो उनको तोड़ रहे थे और उनको आपस में जोड़ के उनको बचाने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन पानी का, जैसे मैंने आपको बताया, पानी का बहाव बहुत ज़्यादा तेज था, लोग उसके पास भी जाने से डर रहे थे, क्योंकि अगर अकेला बंदा वहाँ पे जाता भी ना तो वो तुरंत ही डूब जाता, क्योंकि वहाँ पे कोई तैराक भी नहीं था, कोई भी नहीं था। अगर किसी को बुलाया भी जाता तो उससे पहले वो लोग जो है उस पानी में वैसे भी डूब ही जाते। तो लोगों को समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर वो ऐसा क्या करे कि वो इस पूरे परिवार को बचा पाए। और उसमें आप देखोगे गाइस कि जैसे बच्चे इतना रो रहे थे, इतना रो रहे थे, उनको अंदर उनको अंदर से इतना वो हो रहा था कि वो भगवान से उस वक्त यही दुआ मांग रहे कि भगवान हमें किसी तरह बचा लो। लेकिन वो कहते हैं ना, जब जिसके जहाँ पे आने होते हैं ना, वो फिर टाली नहीं जा सकती, तो वही वाला हाल उनका भी था। और क्या कहते हैं, ये लोग जो हैं बहुत ज़्यादा चिल्ला रहे थे, बहुत ही ज़्यादा चिल्ला रहे थे कि हमें बचा लो, हमें बचा लो। और दूर जो खड़े हुए लोग थे वो बस ज़्यादा कोशिश कर भी नहीं पा रहे थे। मेरे ख्याल से अगर इनमें कुछ लोग जैसे औरतें वगैरह हैं वहाँ पे जो अलग खड़ी हुई थी, अगर एक दो औरतें साड़ी भी पहन पहनी होती ना तो वो अपनी साड़ी मतलब उतार के शायद उसकी रस्सी बना के उन लोगों को बचाया भी जा सकता था। लेकिन आजकल तो आपको पता है कि गाइस कोई साड़ी बहुत कम ही पहनती है औरतें, कोई नहीं पहनता आजकल। तो वही वही है कि बस वहाँ पे कुछ ऐसा भी नहीं था कि जिससे वो उन लोगों को बचाया जा सके। और जैसे मैंने आप लोगों से कहा कि पानी जो है मतलब ए, वो सेल्फी ले रहे हैं और तुरंत अचानक से पानी आ गया। और ये भी नहीं था कि पानी धीरे से आया हो, पानी की स्पीड इतनी तेज थी, इतनी तेज थी। मैं आपको वीडियो में दिखा भी रही हूँ कि देखिए आप लोग मतलब पीछे देख खुद देख सकते हो कि पानी की स्पीड कितनी है। देख के दिल एकदम ऊपर को मतलब कलेजा ऊपर को आ रहा है। और सोचो इन लोगों का वहाँ पे कितना, इन लोगों को कैसे लगा होगा कि उन लोगों को साफ साफ दिख गया होगा कि हाँ अब हमें कोई बचा भी नहीं सकता। इनमें सबसे पहले तो यार जो पीछे खड़े दो हैं, दो लोग हैं, उनमें से दो तो, तो पानी में बह गए थे, जिसमें से मेरे ख्याल से एक औरत भी थी, वो पानी में बह गए हैं। और अब आप लोग देखिए कि एक लड़की ने छोटे लड़के को किस कितने मतलब कस के पकड़ा हुआ कि कहीं वो बह ना जाए, लेकिन जो भी है सबने एक दूसरे को बहुत ज्यादा कस के पकड़ा हुआ है। और देखते ही देखते फिर से थोड़े उनमें से दो तीन लोग फिर से पानी में बह गए। और फिर लास्ट में होता क्या है, वो जो बचे कुचे लोग होते हैं वो भी पानी में बह जाते हैं। और वो जो बहरे होते हैं ना वो साफ क्लियर दिख रहा होता है बहते हुए। और मैं सोचती हूँ वहाँ पे जो खड़े हुए लोग थे कि किस तरह वो वो अपनी आंखों के सामने ये चीज देख देख रहे होंगे, क्योंकि कोई भी इंसान होगा अगर उसके सामने अगर ऐसा हो रहा होगा ना तो वो भी क्या ही बताऊं कि उसका भी दिल कलेजा सब छलनी छलनी हो जाएगा। और मतलब वो यही सोचेगा कि हम हम क्यों नहीं बचा पाए उन लोगों को। तो बस मैं यही कहना चाहती हूँ गाइस कि जैसे पहाड़ी एरिया वगैरह है तो इन पे मतलब पहली बात तो बहुत कमी बारिश के मौसम में घूमना चाहिए, घूमना चाहिए अपने घर के आसपास कहीं भी चले जाओ, लेकिन दूर पहाड़ी इलाकों में जाने नहीं चाहिए, क्योंकि वहां पे पता नहीं कब कहाँ से बाढ़ आ जाए, पानी आ जाए, कुछ भी आ जाए, तूफान आ जाए, तो इसका कुछ पता नहीं चलता है। तो मतलब जो भी पिकनिक वगैरह अपने घर पे मना लो या आसपास के एरिया आसपास की जगह जाके मना लो, क्योंकि जो इस परिवार के साथ हुआ ना वो बहुत ही गलत हुआ। और मेरे ख्याल से ऐसा कभी किसी के साथ होना नहीं चाहिए। वो भी जो वहाँ खड़े लोग थे वो भी यही सोच रहे होंगे कि आ, आ, हमें मतलब हमें भले कुछ हो जाए, हमारे हम अपने बच्चों को किसी तरह बचा लें, लेकिन उनके हाथ में कुछ भी नहीं था कि वो बचा भी कैसे सकते थे, क्योंकि वो सभी एक जगह इकट्ठे पानी पे खड़े हुए थे, बिल्कुल मतलब एक पत्थर के ऊपर खड़े हुए थे और उनको वो ऐसे कंडीशन में भी नहीं थे कि वो बचा पाए एक दूसरे को बिल्कुल भी। और जिनमें से मतलब पांच लोगों का शव मिल भी जाता है और जो दो लोग होते हैं वो मतलब ठीक होते हैं थोड़ा, बाकी एक का शव मिल नहीं रहा होता है। तो यार ये जो घटना है ना बहुत ही ज्यादा दिल दहला देने वाली है। मेरी तो आप लोगों से यही गुजारिश है, अगर घूमना फिरना है तो अपने आसपास ही घूमो, कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं है, खासतौर पर पहाड़ी इलाकों में तो बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर हम सेफ है ना तो सब सेफ है। क्योंकि हाँ मतलब सोच समझ के इंसान को चलना चाहिए। वैसे तो कहते हैं ना जिसका जहाँ पे टाइम आ जाता है ना वो वहीं- वैसे ही होता है, लेकिन फिर भी इंसान को थोड़ा सा सोच समझ के चलना चाहिए। और बस मैं तो भगवान से यही कहूंगी कि भगवान इतना मतलब इतना निर्दयी कैसे हो सकता है कि मतलब सबको एक पूरे परिवार को ही, पूरा परिवार का परिवार ही खत्म हो गया। बस क्या ही बोल सकते हैं आप। बाकी आप लोगों को मेरा वीडियो कैसे लगा कमेंट्स में बता बता देना और आप लोग जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो अब मिलेंगे अगले वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।